विधानसभा चुनाव में EVM में गड़बड़ी की आशंका जताते हुए अब समाजवादी पार्टी सुप्रीम कोर्ट जा सकती है। मायावती के आरोपों पर आगे बढ़ते हुए सपा ने EVM में किसी खास सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किए जाने का आरोप लगाया है। सूत्रों के मुताबिक पार्टी बैलेट पेपर वोट के रिव्यू के आधार पर कोर्ट जाएगी। विधानसभा चुनावों में मिली करारी हार के बाद सपा का आरोप है कि बीजेपी को बड़े पैमाने पर 325 सीटें मिली हैं, तो इसमें EVM में गड़बड़ी ही जिम्मेदार है। बैलेट पेपर से एक ट्रेंड मालूम होता है जिसमें सपा को 70 फीसदी से ज्यादा वोट मिल रहे हैं। साथ ही उनका कहना है कि हरदोई की सवायतपुर में बैलेट पेपर से मिले वोटों में सपा को तीन सौ इक्यासी, बसपा को 260 और बीजेपी के वोटों की संख्या एक सौ बयासी है। हरदोई प्रॉपर में सपा को आठ सौ अट्ठावन, बसपा को 715 और बीजेपी को 370 वोट मिले हैं। बिलग्राम में भी यही स्थिति है। वहीं सांडी में कांग्रेस को 400, बीएसपी को 243 और बीजेपी को 150 वोट मिले हैं। अब इन बैलेट पेपर के आधार पर वोट्स को गिने तो पूरी तरह से सपा पूर्ण बहुमत से भी आगे जा रही है। उन्होंने कहा कि अभी तो ये कुछ ही सीटें हैं, हमने पूरे प्रदेश से बैलेट पेपर वोटों को मंगवाया है। हम उसका रिव्यू करने के बाद पूरे सबूतों और रिपोर्टों के साथ सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। EVM में हुई गड़बड़ी की जांच सुप्रीम कोर्ट के जज की अगुवाई में हो, इसके लिए अपनी बात कोर्ट में रखेंगे। मायावती ने यूपी में आए नतीजों को लेकर EVM पर सवाल उठाया था। अखिलेश यादव ने भी इस बात के सपोर्ट में कहा था कि अगर ऐसा होने की आशंका है तो भाजपा को लोकतंत्र के लिए इस बारे में सोचना चाहिए। हम इसके लिए बैठक करने के बाद निर्णय लेंगे। देखते रहिए DB Live.